आज मैं आपके लिए लाई हूँ सूजी से बनने वाला ये झटपट नाश्ता, जिसे आप एक बार बना करके खाएंगे ना तो हर सुबह आप इसी को ही नाश्ते में बनाना चाहेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही झटपट से तैयार हो जाती है। तो सुपर टेस्टी नाश्ते के लिए यहाँ पर हम लेंगे एक कप के करीबन सूजी, जिसे हम इस तरीके से मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। तो एक कप सूजी के साथ आधा कप के करीबन दही लिया है। तो दही का ध्यान रखिए कि ये बिल्कुल भी खट्टा ना हो। तो बस अब आपको क्या करना है, इसको बिल्कुल अच्छे से ना मिक्स कर लेना है। तो सूजी जो है दही के साथ बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो मैं इसको ना थोड़ा सा पानी डाल करके थोड़ा सा इसका बैटर जो है लिक्विड बना दूँगी। तो बिल्कुल ही हल्का पानी मैंने डाला है, ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है इसको। तो मिक्स करने के बाद इसे 10 से 15 मिनट रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो 15 मिनट बाद आप देखेंगे तो ये देखिए सूजी बिल्कुल अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो ये देखिए कितना गाढ़ा सा ये बैटर हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, इसमें जो है ना पानी डाल देना है। तो ये देखिए कितना गाढ़ा बैटर है। तो अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो पानी की कंसिस्टेंसी आपको कम ही रखनी है क्योंकि हमें इसको थोड़ा सा गाढ़ा ही बैटर बनाना है, ज़्यादा पतला नहीं करना। तो ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे रेड चिली फ्लेक्स। तो इससे जो है ना एक तो कलर अच्छा आ जाता है, ऊपर से अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो आप इस तरीके से इस बैटर में मिक्स कर लें। अब हम डालेंगे वन फोर टीस्पून के करीबन मीठा सोडा या खाने वाला सोडा। इसकी जगह पर आप एक पाउच इनो का भी डाल सकते हैं। तो इसको बिल्कुल अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। तो अब हम क्या करेंगे, तवा पर ना अच्छी तरीके से तेल से इसको ग्रीस कर लेंगे और यहाँ पर अब हम इस बैटर को इस तरीके से फैला लेंगे। तवे को आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना, फ्लेम बिल्कुल लो रखें। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने फैला लिया है। तो आप चाहे तो इसे थोड़ा बड़ा साइज़ में भी फैला सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी सब्जियाँ ली है, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और हरी मिर्च। तो इस तरीके से पहले हम प्याज डाल देंगे। तो बराबर दूरी में आप इस तरीके से प्याज डाल दें। तो आप इसकी जगह पर अपने चॉइस के हिसाब से कोई सी भी सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हो, चाहे तो आप गाजर डालिए या कोई सी भी सब्जियां डालिए। तो इसके साथ मैंने यहाँ पर बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ली है। तो अगर आप शिमला मिर्च पसंद नहीं करते तो आप इसकी जगह पर बीन्स भी डाल सकते हैं। तो बस इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है और थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर डाले हैं। इससे ये देखिए कितना कलरफुल लग रहा है। तो सारे कलर के जो है मैंने यहाँ पर कॉम्बिनेशन इसमें कर दिए हैं। तो ये देखिए इसको हल्का सा आपको ना इस तरीके से अंदर को प्रेस कर लेना है ताकि ये बैटर में ना अंदर जो है अपनी साइड बना लें। हल्का सा इसमें हम नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी देगी लाल मिर्च। तो कलर वाली मैंने ली है ताकि इसमें जो है कलर अच्छा आ जाए। बाकी तीखे के लिए मैंने हरी मिर्च और रेड चिली फ्लेक्स तो डाला ही है। इसको हम कवर करके एक मिनट जो है अच्छी तरीके से लो फ्लेम पर ढक करके पकाएंगे।
और एक मिनट बाद अब आपको क्या करना है ना, इस तरीके से ये देखिए कितने अच्छे से ये चिपक चुके हैं। तो अब हम इसको पलट लेंगे। तो फ़िलहाल इसका बेस मैंने इसको ज़्यादा नहीं पकाया है क्योंकि हम हल्का हल्का आँच लगाएंगे। एक ही साइड अगर आप एक साथ इसमें हाई फ्लेम पर आँच लगाओगे ना तो ये ज़्यादा अच्छे से नहीं पकेगा। तो इसको आप हमेशा लो फ्लेम पर ही पकाएं। तो ये देख सकते हो इसकी फ्रंट साइड भी कितनी अच्छी तरीके से सेक लग चुकी है। इसको पकाने में मैक्सिमम चार से पाँच मिनट का समय लगता है, इससे ज़्यादा इसमें समय नहीं लगता है। तो आप देख सकते हो इसका बेस भी धीरे धीरे अच्छे से पक चुका है। तो इसमें जो है दोनों साइड अच्छे से सेक लग चुकी है। तो ये हमारा उत्पम बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो आप चाहे तो इसे एक बार में एक बनाएं या थोड़े बड़े तवे पर एक साथ दो से तीन एक साथ इकट्ठे बना लीजिए। तो ये बहुत ही इजी और झटपट वाला नाश्ता तैयार हो चुका है। तो रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.